Hello friends, welcome to my channel Study Care. आज की इस वीडियो में हम लोग General knowledge से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे। तो let's start the video. Number one, पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं दैनिक गति के कारण, वार्षिक गति के कारण, छमाही गति के कारण, तिमाही गति के कारण। तो आंसर होगा दैनिक गति के कारण। हाँ दोस्तों, दैनिक गति के कारण ही पृथ्वी पर दिन रात होते हैं। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? ऑप्शंस है बृहस्पति, पृथ्वी, यूरेनस, शुक्र। तो आंसर is Brihaspati. सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? मंगल, शनि, बुध या Neptune. So the answer is Budh. Option number C is the correct answer. Budh जो है सबसे छोटा ग्रह है। अगुलहास धारा किस महासागर में बनती है? प्रशांत महासागर में, हिंद महासागर में, आर्कटिक महासागर में या फिर अन्य। So the answer is B, Hind महासागर में अगुलहास धारा बनती है। क्वेश्चन नंबर फाइव, पृथ्वी का सबसे भीतर वाला भाग कोड किसका बना होता है? तांबा और जस्ता, निकेल और तांबा, लोहा और जस्ता या फिर लास्ट वन लोहा और निकेल। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, लोहा और निकेल ही वो तत्व है जिससे पृथ्वी का सबसे भीतर वाला क्रोड बना होता है। मैंगनीज के उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है, प्रथम देश कौन सा है? ऑप्शंस है फ्रांस, रूसी संघ, कनाडा, संयुक्त राज्य अमेरिका। तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि रूसी संघ is the correct answer. Question number seven, निम्नांकित में से कौन देश कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक है? ऑप्शंस है ब्राजील, भारत, अमेरिका या चीन। तो इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी, अमेरिका। तो अमेरिका जो है देश का कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक है। क्वेश्चन नंबर एट, इनमें किसको जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? ऑप्शंस है ओसाका, टोक्यो, नागासाकी या योकोहामा। तो आंसर होगा नंबर ए, ओसाका को जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है। भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान डीकेन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू, रविन्द्रनाथ टैगोर, बाल गंगाधर तिलक या व्योमेश चंद्र बनर्जी। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बाल गंगाधर तिलक ने ही डीकेन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था का स्थापना की थी। अठारह सौ सत्तावन के गदर के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning, Neil Armstrong, John Mathai या नंबर डी अन्य। तो इसका आंसर जो होगा ए, लॉर्ड केनिंग। जी हाँ दोस्तों, लॉर्ड केनिंग ही अठारह सौ सत्तावन के गदर के समय भारत का गवर्नर जनरल था। नील आर्मस्ट्रांग तो होगा ही नहीं क्योंकि वो तो चांद पर जाने वाला व्यक्ति है। भारत भारतीयों के लिए नारा किस संस्था ने दिया था? अशासकीय संस्था, आर्य समाज ने, ब्रह्म समाज ने या अन्य। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, आर्य समाज ने। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। विंध्याचल और सतपुड़ा पहाड़ियों के बीच से होकर बहने वाली नदी कौन सी है?
नर्मदा, सिंधु नदी, कोसी या गोदावरी? तो आंसर होगा ए, नर्मदा नदी। इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड किस संस्था से स्थापित किया गया है? नंबर ए पूंजी मुद्दे ने, नंबर बी डीएलएफ ने, ऑप्शन नंबर सी सेबी ने एंड ऑप्शन नंबर डी अन्य। तो इसका आंसर होगा सी, सेबी ने। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कुंडापुर एवं करवार कक्ष वनस्पति स्थान कहाँ स्थित है? केरल राज्य में, कर्नाटक राज्य में, तमिलनाडु राज्य में या द लास्ट वन त्रिपुरा राज्य में? तो इसका आंसर जो है बी नंबर हो जाएगा, कर्नाटक राज्य में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर। भारत की प्रमुख बहुउद्देश्य परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी? कावेरी नदी, गंडक नदी, दामोदर नदी या यमुना नदी पर? तो इसका सही आंसर होगा दामोदर नदी पर। हाँ, भारत की प्रमुख बहुउद्देशीय परियोजना दामोदर नदी पर बनाई गई थी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारत में प्रथम स्थापित परमाणु संयंत्र यानी कि एटॉमिक प्लांट कौन सी है? तारापुर परमाणु संयंत्र, कैटोनोम परमाणु संयंत्र, कुडनकुलम परमाणु संयंत्र या ऑप्शन नंबर डी अन्य। तो इसका आंसर होगा ए, तारापुर परमाणु संयंत्र। Question number seventeen, United Kingdom जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में यूके कहते हैं में शामिल है इंग्लैंड तथा उत्तरी आयरलैंड, उत्तरी आयरलैंड तथा वेल्स, स्कॉटलैंड तथा वेल्स और option number D A and B. तो सबसे लास्ट वाला ऑप्शन ए और बी यही जो है सही आंसर है। यूनाइटेड किंगडम में जो है इंग्लैंड तथा उत्तरी आयरलैंड और साथ ही साथ उत्तरी आयरलैंड तथा वेल्स दोनों ही शामिल हैं। आगरा शहर को किसने बनवाया था? सिकंदर लोदी, अकबर, बहलोल लोदी या शाहजहाँ? तो ज़्यादातर लोग जो है इसमें शाहजहाँ को मार्क कर देते हैं, लेकिन आंसर होगा सिकंदर लोदी। तो option A is the correct answer. राष्ट्रीय प्रतीक के निचले भाग में उत्कीर्णित शब्द सत्यमेव जयते किस संदर्भ के लिए गए हैं? ए नंबर पुराण, बी नंबर जातक, सी नंबर मुदकोपनिषद, डी नंबर महाभारत। तो आंसर सही आंसर है C Mundaka Upanishad. Question number twenty, Ashoka के शिलालेखों की लिपि क्या है? Option number A Gurmukhi, B Brahui, C Devanagari या डी हाइरोग्लिफिक्स। तो option number B is the correct answer, Brahui. Bihu निम्नलिखित में से किसका लोकप्रिय उत्सव है? असम, उड़ीसा, बिहार या बंगाल? तो आंसर होगा असम। बिहू जो है असम से रिलेटेड लोकप्रिय उत्सव है। विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहाँ स्थित है? अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, केरल या तमिलनाडु? तो आंसर होगा डी, तमिलनाडु में स्थित है विवेकानंद रॉक मेमोरियल। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के रूप में उल्लेख सबसे पहले किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल जी ने, इसमें से कोई नहीं।
तो आंसर होगा ए, सुभाष चंद्र बोस ने। प्रथम गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? नई दिल्ली में, लंदन में, बम्बई में या इनमें से कोई नहीं? तो आंसर होगा लंदन में, यानी कि option number B is the correct answer. London में ही जो है प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ था। देश का लोहा पुरुष किसे कहा जाता है? सरदार पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी या लोकमान्य तिलक? सरदार पटेल को ही देश का लोहा पुरुष कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 26, महात्मा गांधी जी को अधनंगा फकीर किसने कहा? हिटलर, जिन्ना, चर्चिल या माउंटबेटन? तो answer C, option number C is the correct answer. Churchill ने ही महात्मा गांधी को अधनंगा फकीर कहा था। महात्मा गांधी निम्नलिखित में से किनसे अधिक प्रभावित थे? Bernard Shaw, Leo Tolstoy, Karl Marx या इनमें से कोई नहीं? तो option number B is the correct answer. Leo Tolstoy से महात्मा गांधी जी जो है सबसे ज़्यादा प्रभावित थे। महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? 1859, 1869, 1879 या 1889? तो option number B is the correct answer, 1869। Mahatma Gandhi ji का जन्म 1869 ईस्वी में हुआ था। पंजाब केसरी के नाम से विख्यात थे रजनीत सिंह, गुरु गोबिंद सिंह, गुरु नानक या लाला लाजपत राय? तो option number D is the correct answer. Lala Lajpat Rai जो है पंजाब केसरी के नाम से विख्यात थे। निम्नलिखित में से कौन सी गंगा की सहायक नदी नहीं है? सुवर्ण रेखा, सोन, गंडक या कोसी? तो option number A is the correct answer, Subarnarekha. तीनों सोन, गंडक और कोसी, ये तीनों जो रिवर्स है ये तो है ही गंगा से रिलेटेड, केवल सुवर्ण रेखा नदी जो है अलग है, तो इसलिए ये गंगा की सहायक नदी नहीं है। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि मैं जो भी नए नए वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों के पास चला जाए, और इसको लाइक, शेयर और कमेंट करते रहना।